Hello friends, welcome to Target Study Zone. आज के इस वीडियो में चक्रवृद्धि ब्याज निकालना सिखाएंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज को अंग्रेजी में compound interest कहते हैं और इसको शॉर्टकट में सी आई कहते हैं, ठीक। अब यहाँ compound interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए एक क्वेश्चन ले लिए हैं। क्या है, बारह हजार रुपये का पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। यानी बारह हजार जो रुपया है वो क्या हुआ, मूलधन हुआ, और दर इसका कितना है, पाँच परसेंट की दर से, और समय कितना है, दो वर्ष के लिए निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज। तो चलिए पहले जो जो क्वेश्चन में है वो लिख लेते हैं। क्या है, यहाँ मूलधन कितना है, लिखेंगे मूलधन बराबर, मूलधन बराबर हो जाएगा बारह हजार, ठीक। अब यहाँ दर, दर कितना है, पाँच परसेंट की दर से है, तो दर बराबर हो गया पाँच परसेंट। और यहाँ आप समय देखेंगे, समय कितना है, तो समय बराबर कितना है, दो वर्ष है, यानी दो वर्ष इसका समय हो गया, ठीक। अब यहाँ निकालना क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए फॉर्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है मिश्रधन, मिश्रधन माइनस मूलधन होता है, ठीक। चक्रवृद्धि ब्याज का यही फॉर्मूला होता है, मिश्रधन माइनस मूलधन। लेकिन यहाँ मूलधन तो पता है कि बारह हजार रुपया है, लेकिन मिश्रधन पता नहीं है, तो पहले हम लोग मिश्रधन निकालेंगे, उसके बाद मिश्रधन जितना आएगा उसमें से मूलधन को घटा लेंगे तो चक्रवृद्धि ब्याज निकल जाएगा। तो चलिए देखते हैं मिश्रधन का फॉर्मूला क्या होता है। मिश्रधन बराबर होता है, मिश्रधन बराबर मूलधन गुना वन प्लस दर बटा सौ, और इसके पावर में क्या होता है, समय होता है, ठीक। मिश्रधन का यही फॉर्मूला है। तो यहाँ से मिश्रधन निकाल लेंगे, उसके बाद जितना आएगा उतना में से मूलधन को घटा लेंगे, तो क्या निकल कर आ जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। तो चलिए पहले मिश्रधन निकाल लेते हैं। अब यहाँ मूलधन है, तो मूलधन कितना है, बारह हजार है, तो यहाँ लिखेंगे बारह हजार। उसके बाद वन है प्लस दर, दर कितना है, पाँच परसेंट है, तो पाँच लिखेंगे, ठीक। अब यहाँ बटा में सौ है तो सौ लिख देंगे। अब यहाँ पावर समय होता है, तो समय कितना है, दो वर्ष है, तो पावर इसका क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ ध्यान दीजिए। अब ये जो पाँच है, पाँच बीस मरतबे में सौ को काट देगा, तो यहाँ बीस लिख दिए, ठीक, काट कर। अब इसके आगे क्या करेंगे, यहाँ बारह हजार तो है बाहर, तो बारह हजार लिख देंगे। उसके बाद यहाँ वन है, प्लस है, एक बटा बीस यहाँ हो जाएगा, एक बटा बीस, क्योंकि पाँच सौ को बीस मरतबे में काट दिया है, ठीक। अब इसका पावर क्या है, दो है, तो दो लिख देंगे। अब इसके आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह हजार, यहाँ अंदर में बट्टा पर के जोड़ इसको करेंगे, बट्टा पर के जोड़ जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, इक्कीस बटा बीस आ जाएगा अंदर, ठीक। अब इसके पावर कितना है, दो है तो दो लिख दिए। तो इसको आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह हजार, ठीक। अब यहाँ स्क्वायर है, यहाँ पावर दो है यानी स्क्वायर है तो इसको दो बार गुना करके लिख सकते हैं, यानी इक्कीस बटा बीस गुना इक्कीस बटा बीस इसको लिख सकते हैं, ठीक। अब यहाँ ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा यानी कट जाएगा, ठीक। अब यहाँ दो से ये कितना हो जाएगा, एक सौ बीस है तो दो से साठ हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ ये दो से ये तीस हो जाएगा। अब कितना बच गया, ये बच गया तीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस, यहाँ तीस बचा और गुना इक्कीस गुना इक्कीस के बटा में कुछ भी नहीं है। तो अब क्या करेंगे, तीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस, जब इसको आपस में सबको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह हजार दो सौ तीस, ठीक। यानी मिश्रधन कितना निकल कर आ गया, तेरह हजार दो सौ तीस। अब पहले हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज का एक फॉर्मूला देखे थे, क्या था, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या था, मिश्रधन माइनस मूलधन। ये फॉर्मूला पहले हम लोग जान चुके हैं, ठीक। अब इसमें क्या करेंगे कि यहाँ मिश्रधन तो प्राप्त हो चुका है, कितना है, तेरह हजार दो सौ तीस, तो मिश्रधन के जगह पर लिखेंगे तेरह हजार दो सौ तीस, ठीक। अब यहाँ माइनस है तो माइनस लगाएंगे। अब मूलधन कितना था, मूलधन बारह हजार था, तो बारह हजार इसमें से घटा देंगे। तेरह हजार दो सौ तीस में से बारह हजार घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, बारह सौ तीस रुपये। यानी चक्रवृद्धि ब्याज जो निकल कर आ गया वो कितना आया, बारह सौ तीस रुपया। यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इसी प्रकार से चक्रवृद्धि ब्याज आसानी से फॉर्मूला द्वारा निकाल सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.